Hello students, welcome to GEO IAS। आज हम लोग, अ, जो पढ़ने जा रहे हैं वो है, अ, NCERT sociology class 11 introducing sociology का चैप्टर 1 एंड पार्ट 2। पार्ट 1 हमारे जो लास्ट जो क्लास था हम लोगों का, वहाँ पे हम लोगों ने ख़त्म कर दिया था। तो ये चैप्टर 1 है sociology and society, uh, but part two, part two, two में हमने, अ, क्या डिस्कस करेंगे हम लोग, अ, उसके बारे में मैंने क्या कहा था कि यहाँ पे है Sociological Imagination। अब अगर आप लोग, अ, नाम को ठीक से पढ़ेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि the personal problem and the public issues. तो हम लोगों को ये बात तो समझ आ ही रहा है कि हाँ, अ, कोई तो एक, अ, कनेक्शन है ही between, uh, personal problem and public issue, uh, connection है कोई ना कोई, तभी हम लोग ये चीज़ पढ़ रहे हैं, राइट। तो ये कनेक्शन क्या है, यही, अ, हम चीज, हम, अ, ये चीज़ देखने वाले हैं Sociological Imagination में। Okay, task and promise by C Wright Mills 1959। तो सी राइट मिल्स ने एक चीज़ लिखा था, उस चीज़ का नाम था the Sociological Imagination। देखिए, अब जो भी कोई जो कुछ भी लिखता है, अ, उस चीज़ का एक स्पेसिफिक ग्राउंड होता है। मतलब कि सी राइट मिल्स एक स्पेसिफिक थिंकर थे, वो एक स्पेसिफिक घराना से बिलोंग करते थे, घराना मीन्स, अ, कन्फ्लिक्ट थिंकर थे, ठीक है। तो हम लोग अभी कोशिश करेंगे कि उन्होंने क्या कहा था उस चीज़ को समझने का, किस कॉन्टेक्स्ट में कहा था, शायद ही हम वो चीज़ नहीं समझ पाएंगे। तो हम लोग बस कोशिश करेंगे कि उन्होंने क्या कहा था, वो जो कहने की कोशिश कर रहे थे वो क्या था। उन्होंने बस यही कहा था कि हम लोग ये बात समझते हैं, मतलब कि हम लोग हैं वो कुएं की मेंढक की तरह, ठीक है। कुएं का मेंढक मतलब कि जिसे लगता है कि यही मेरी दुनिया है, यही मतलब कि, अ, वर्ल्ड है, जिसे मतलब कि उन्होंने कहा था रियाम, ठीक है। तो ये चीज़ क्या है कि, अ, हम लोग यहाँ पे कैद है, एक स्पेसिफिक, अ, अ, वॉल है, उस वॉल के अंदर हम लोग कैद है और हम लोगों को लगता है कि यही हम लोगों का वर्ल्ड है। तो वहाँ पे होता क्या है कि बाहर क्या चल रहा है, कि बाहर एक दुनिया है, इसके बारे में हमको कुछ पता नहीं रहता है। और हम लोग मतलब कि बस अप-, हम लोगों का जो नेबर है, हम लोगों का फैमिली, हम लोगों का जॉब, हम लोगों का ऑक्यूपेशन, उस चीज़ में ही हम लोग अपने आप को समेटे रखते हैं। तो बाहर जो एक दुनिया है उस दुनिया के बारे में हम लोग कोई खबर नहीं रखते हैं, हम लोग बस अपने दुनिया में ही खुश हैं। तो उन्होंने इस टर्म को क्या कहा कि मिल्यू, ओके। तो ये हमारा जो मिल्यू है, मिल्यू मीन्स जगत। तो ये जो हम लोगों का जो जगत है उसमें ही हम लोग बस खुश रहते हैं।
और तो और अगर हम लोग कोई स्पेसिफिक ट्रबल से जा रहे हैं, मतलब कि कोई प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, तो हम लोगों को यही लगता है कि ये मेरा मतलब कि निजी प्रॉब्लम है, कि हाँ इसका कारण मैं ही हूँ, मेरे वजह से ही ये सब प्रॉब्लम अराइज हुए हैं, तो इसके ज़िम्मेदार बस मैं ही हूँ। ओके, तब ये चीज़ सही है या गलत है? मतलब कि मान लीजिए कि मैं एक इंसान हूँ, मैं मैं नौकरी वगैरह करता हूँ, मेरा डाइवोर्स हो गया, ठीक है, आ, मैं अनएम्प्लॉयड हूँ, मैं अनएम्प्लॉयड हो गया मतलब कि मेरी नौकरी चली गई, आ, मैं डाइवोर्स्ड भी हूँ, तो इसका रीज़न मैं अपने आप को समझता हूँ कि हाँ ठीक है, मेरे वजह से ही ये सब हुआ, मेरे कारण से ही ये सब हुआ। बट अकॉर्डिंग टू हिम ये चीज़ इतना ज़्यादा सिंपल नहीं है। कहा जा रहा है our personal trouble are directly linked to the social problem, या फिर हम ये चीज़ कह सकते हैं कि our very own biography is related to our social history. तो बायोग्राफी कैसे हिस्ट्री से रिलेटेड है? कहा जा रहा है कि हम लोग आज जो है, जैसा भी है, जो हम लोग सोच रहे हैं, जो हम लोग अभी करने जा रहे हैं, अभी हम लोग जिस हालत में है, जो सोशल सिचुएशन है, जो मेरा पर्सनल वेल्थ है, सब कुछ उसके पीछे का जो रीज़न है वो है हिस्ट्री, ठीक है। तो हिस्ट्री अगर ऐसा नहीं होता, ना होता, तो हम लोगों का बायोग्राफी जो है वो भी ऐसा ना होता। फॉर एग्जाम्पल हम लोग अगर इंडिया को एग्जाम्पल दे तो हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ पे अगर कॉलोनाइजेशन, ब्रिटिश इम्पीरियलिज्म ये सब अगर नहीं आता तो शायद हम लोग अभी जो ज़िंदगी बिता रहे हैं वैसा ना होता, ठीक है। हम लोगों को पता है कि पार्टीशन के बारे में, तो पार्टीशन जब भी हुआ तो जो सोशल इकोनॉमिकल जो भी स्टैंडर्ड स्टेटस था सबका, सब कुछ खराब हो गया। तो वैसे तो हम लोग कह ही सकते हैं ना कि अगर वो सब चीज़ ना होता तो शायद हम लोग अभी इस हालत में ना होते। मैं नहीं कह रहा हूँ कि हम लोग अभी अच्छे हालात में हैं या फिर बुरे हालात में हैं, पर मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि आज हम लोग जो भी है just because of our history, that's why our own personal troubles are related to social problems. क्योंकि हम जिसे सोच रहे हैं कि ये मेरा बस अपना प्रॉब्लम है, मेरे कारण से ही ऐसा हुआ, देखा जाए तो शायद ऐसा नहीं है। मैं डाइवोर्स्ड हूँ, मैं डिवोर्स्ड मतलब कि uh, मेरा डिवोर्स हो गया है, तो देखा जा सकता है कि सोसाइटी में uh, जो मोरल वैल्यू है वो अचानक से कम हो गया। मोरल वैल्यू कम क्यों हो जाता है? क्योंकि जब एक सोसाइटी बहुत फास्ट हो जाता है, इंडस्ट्रियलाइजेशन आ जाता है, अर्बनाइजेशन आ जाता है, तो इंसान के अंदर वो इंसानियत नहीं रहता, कम्युनिकेशन गैप तैयार हो जाता है, हम लोग रैट रेस में लग जाते हैं, हम लोग अपना स्टेटस शो ऑफ करने लग जाते हैं। तो वो जो पहले वाला बॉन्ड पहले के ज़माने में होता था, जिससे कि जिससे कि हम लोग एक दूसरे के साथ रहने की मतलब कि आदत सा हो जाता था, किसी से हम लोग पूछ रहे हैं कि वो कैसा है, उसका हालचाल कैसा है, तो एक निजीपन था वो अचानक से चला जाता है। तो देखा जाता है कि डिवोर्स का जो भी रीज़न है वो सब सोसाइटल है कि अभी एक बंदा घर नहीं चला पा रहा, तो घर नहीं चला पा रहा तो उसकी बीवी खुश नहीं है, या फिर जो फिनेंशियल स्टेटस होना चाहिए था उन लोगों का वैसा नहीं है, फिनेंशियल स्टेटस ठीक नहीं है इसलिए साइकोलॉजिकल अफेक्ट हो रहा है, या फिर फैमिली प्रॉब्लम। तो जो भी हो, ये तो फैमिली भी तो सोसाइटी के अंदर एक इंस्टीट्यूट ही है ना, तो जो भी हो ये जो डिवोर्स का कारण है ये सोसाइटल है। और उसी के साथ हम लोग ये चीज़ भी कह सकते हैं कि सिर्फ मेरे साथ अगर ये चीज़ हो रहा है तो ये पर्सनल ट्रबल है, पर अगर देखा जाए कि सोसाइटी में बहुत लोगों के साथ ये चीज़ हो रहा है तो इसे हम पर्सनल ट्रबल कैसे कह सकते हैं, तब तो ये पब्लिक इशू हो गया ना। तो यही देखा जाता है कि सोसाइटी में जो भी हो रहा है वो सोशल रीज़न से, हिस्टोरिकल रीज़न से हो रहा है, और हम लोग जिस दौर से गुजर रहे हैं वो आ, मेरा निजी समस्या ऐसा कुछ नहीं है, आ, वो सोसाइटी का एक प्रॉब्लम बन चुका है। तो ये Sociological Imagination का टास्क एंड प्रॉमिस है कि वो हमें कहता है, वो हमें समझाता है कि देखो, आपको मैं ये एश्योर करता हूँ, ये प्रॉमिस करता हूँ कि सोसाइटी में जो भी रिलेशन है आपको समझना होगा, ठीक है, मैं आपको समझा दूंगा। तो क्या क्या रिलेशन है? फर्स्ट ऑफ ऑल हमें समझ आया कि the relation between biography and history, the relation between personal trouble and public issue, और उसके साथ सोसाइटी का जो भी स्ट्रक्चर है वो हम लोगों को सीखना होगा, तभी जाके मतलब कि जो भी स्ट्रक्चर है वो हम लोगों को जानना होगा, उसे सवाल करना होगा कि हम लोगों का जो सोसाइटी है ये ऐसा क्यों है, कब से है, कैसे है, इसे हम क्या बदल सकते हैं कि ये जो स्ट्रक्चर है क्या ये सही है, तो इसमें गलत कब से आ गया। तो ये सब चीज़ हम लोग जब करेंगे तब हमारे अंदर क्या आएगा, तब हमारे अंदर आएगा Sociological Imagination. अभी मैं आप लोगों से ये पूछना चाहूँगा कि क्या आप लोग इमेजिन करते हो? क्या इमेजिन करते हो? क्या आप लोग मुझे कह सकते हो कि what's the basic difference between thinking and imagine?
आप लोग कहेंगे कि sir thinking is some kind of practical thing, कि मैं, मैं कुछ प्रैक्टिकल चीज़ सोच रहा हूँ, ये है थिंकिंग। और इमेजिनेशन है कि थोड़ा मतलब कि प्रैक्टिकल नहीं होता, कि मैं अभी सोच रहा हूँ कि मैं अभी पीएम बन जाऊंगा, सीएम बन जाऊंगा, ये इमेजिनेशन है। और मैं सोच रहा हूँ कि आज मैं कहीं पे जाऊंगा, वहाँ पे मेरा अटायर कैसा होगा, मैं कैसे इंटरेक्ट करूंगा, ये मेरा थिंकिंग है। तो thinking is something which is practical, related with reality. And imagination क्या है कि हम लोग सोचते हैं कि हम लोग ऐसा शायद करेंगे जिसके साथ प्रैक्टिकलिटी का जो संबंध है वो बहुत कम होता है। अभी what's the difference between imagination and Sociological Imagination, वो ये है कि जब हम लोग ये समझ पाएंगे that our history and biography are related, that our personal trouble and public issues are related, जब हम लोग समझ पाएंगे कि ये जो स्ट्रक्चर है इसे हमें सवाल करना होगा, हम लोग इसे सवाल पूछेंगे, ये जैसा है हम लोग वैसे ही उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तब जाके हम लोगों के अंदर जो आएगा वो है Sociological Imagination. तो अभी आप लोग बताइए कि क्या आप लोगों के अंदर Sociological Imagination है या नहीं है। अगर है या नहीं है ये आप समझ नहीं पा रहे हो तो आपको बस एक ही चीज समझना होगा कि आप, अ, ये जो मैंने तीन क्राइटेरिया कहा, क्या उस वैसे आप सोचते हो? तो अगर आप वैसे ही सोचते हो तो हाँ, आप में जो इमेजिनेशन है वो Sociological Imagination है। और अगर आप में वैसा वाला Sociological Imagination नहीं है तो आप हो एक लेमैन, ठीक है। तो मैं ऐसा भी कह सकता हूँ कि कोई बंदा कहता है कि मैं 10-12 साल से सोशियोलॉजी पढ़ रहा हूँ या पढ़ा रहा हूँ, तो क्या हम कह सकते हैं कि उस बंदे का जो इमेजिनेशन है वो Sociological Imagination है? नहीं, ऐसा मतलब कि, अ, हम लोग कह नहीं सकते। क्यों कह नहीं सकते? क्योंकि सोशियोलॉजी 10-12 साल पढ़ने से या पढ़ाने से ही किसी का जो इमेजिनेशन है वो Sociological Imagination नहीं बन जाता। अगर उसका क्राइटेरिया मैच कर रहा है कि हाँ वो सोच पाता है कि that his or her biography is related and how related, how much related, what are the effect of the history on him or her, तब जाके वो उसका इमेजिनेशन Sociological Imagination बनता है, वरना नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है एग्जाम्पल दिया गया है कि how, uh, history is related to biography. जब वर्ल्ड वॉर वन हुआ, जब वर्ल्ड वॉर टू हुआ, तब सोसाइटी में अचानक से चेंज हो गया। तो, अ, एक औरत विधवा हो गई, कुछ बच्चे अनाथ हो गए। तो मैं ये कह सकता हूँ ना कि एक अनाथ बच्चा अनाथ क्यों हुआ? क्योंकि उसके हिस्ट्री में कुछ हुआ। क्या हुआ? वर्ल्ड वॉर हुआ, वर्ल्ड वॉर टू हुआ, तब जाके वो बच्चा अनाथ हुआ, तब जाके उसको स्ट्रगल करना पड़ा, तब जाके एक मतलब कि बहुत प्रॉब्लम से भरी हुई एक ज़िंदगी उसको बिताना पड़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया वर्ल्ड वॉर टू का, पर हम लोग इंडियन हैं तो हम लोग वर्ल्ड वॉर टू का भी जो इफेक्ट है वो हम लोगों के ऊपर ऑब्वियसली था, पर हम लोग जिस इफेक्ट के बारे में कह सकते हैं वो है colonisation of Britishers, British imperialism, ठीक है। तो इसके बारे में हम कह ही सकते हैं कि हाँ ये सब हुआ तभी जाके हम लोगों का जो हिस्ट्री है चेंज हो गया, और हिस्ट्री चेंज हुआ इसीलिए हम लोगों के ऊपर हम लोगों का जो बायोग्राफी है ये चेंज हो गया, ठीक है। और एक एग्जाम्पल हम लोग दे सकते हैं वर्ल्ड वॉर टू में तो सब कुछ बुरा हुआ, हम लोग तो ऐसा ही सोचते हैं ना कि हाँ वॉर बुरा चीज़ है, पर एक चीज़ अच्छा हुआ था वो ये है कि औरत पहले घर से नहीं निकल पाती थी, तो अभी क्या हुआ वर्ल्ड वॉर के कारण, वर्ल्ड वॉर टू के कारण सभी जो पुरुष थे, मर्द थे, वो तो चले गए वॉर जोन में, ट्रेनिंग में चले गए या फिर जहाँ पे हो रहा है वहाँ पे चले गए। तो तब एक नीड आ पड़ा, कैसा कैसा वाला नीड कि नहीं औरत अगर घर से नहीं निकलेंगी तो घर नहीं चलेगा, क्योंकि पैसा तो कमाना है, है ना। तो तब औरत को एक मौका मिला घर से निकलने का। अब देखिए ये मौका इसलिए कह रहा हूँ कि हाँ इससे पहले उनको ये मौका नहीं मिलता था, पर ऑब्वियसली नीड था तभी वो लोग निकले। तो वो लोग को मतलब कि वो लोग को ये मौका मिला कि हाँ वो निकल पाए अपने घर से, और उनको लगा कि नहीं मेरा सिर्फ ये प्राइवेट स्फेयर ही मेरा स्फेयर नहीं है, ये पब्लिक स्फेयर भी मेरा स्फेयर है। तो ये जो रियलाइजेशन, उसके बाद आ, मर्द कोशिश करके भी औरत को घर में नहीं ला पाई, मतलब कि वो लोग एम्पावर्ड हो गए। वुमेन एम्पावरमेंट का एक जो शुरुआत था वो, वो वर्ल्ड वॉर टू के कारण भी हुआ था, ठीक है। तो देखिए how history is related to today's biography. तो आज जो लड़की काम पे जा रही है, अकेली पैसा कमा रही है, इसका कारण शायद वो वर्ल्ड वॉर टू में छुपा हुआ था। That's how our history is related to our biography. Okay, तो ये था हम लोगों का uh, पहले चैप्टर का सेकेंड पार्ट। मिलते हैं अगले पार्ट में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।